Hi friends, this Bibhudatta from sahootechnoguide. आज के ये वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आप आपका एंड्रॉयड फ़ोन को एक gamepad टाइप का कैसे यूज़ करेंगे और आपका android tv में गेम वगैरह कैसे खेलेंगे। अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend, let get started. तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है तो उसको आप एक gamepad बना सकते हैं और आपका android tv में कनेक्ट करके मैक्सिमम गेम वगैरह खेल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कुछ हाई एंड गेम रहता है, कुछ 360 डिग्री का गेम रहता है, तो वो गेम वगैरह आप इसमें नहीं खेल सकते। तो आपका मोबाइल फ़ोन को एक gamepad बनाने के लिए उसमें एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा और सेम एप्लीकेशन आपका android tv में भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो एप्लीकेशन का जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ से जाके पहले आपको डाउनलोड करना है। उसके बाद साइड लोड करके आपका टीवी में कोई भी पेन ड्राइव के थ्रू में इंस्टॉल करना है या आपका मोबाइल फ़ोन का मेमोरी में कॉपी करके आपको मोबाइल फ़ोन में भी इंस्टॉल करना है। तो चलिए टीवी स्क्रीन के पास। तो फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको बताया था, मैं वो फाइल को डाउनलोड कर चुका हूँ और पेन ड्राइव में कॉपी करके टीवी में लगा दिया हूँ। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक एक्सटेंशन केबल के थ्रू में मैं यूएसबी पेन ड्राइव में टीवी में ये कनेक्ट कर दिया हूँ। तो यहाँ पे हम फाइल मैनेजर में जाते हैं। तो फाइल मैनेजर में जाने के बाद यहाँ पे मेरा यूएसबी पेन ड्राइव है, तो यहाँ पे मैं डाउनलोड के अंदर उससे रखा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं bluetooth gamepad, तो ये एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो गया। उसके बाद आपको डन कर देना है। तो यहाँ पे बैक कर लेना है। तो उसके बाद ये एप्लीकेशन को आप आपका एंड्रॉयड फोन में भी इंस्टॉल करना है। तो ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए मैं यहाँ पे एक ओटीजी अडॉप्टर यूज कर रहा हूँ। अगर आप पीसी में लगा के डायरेक्ट कॉपी भी कर सकते हैं, या अगर आपके पास कोई भी ओटीजी वाला पेन ड्राइव है तो उसको भी कनेक्ट कर सकते हैं, या कोई भी ओटीजी केबल या ओटीजी अडॉप्टर के थ्रू में आपका फोन में कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फोन में कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये कनेक्ट होने के बाद हम फाइल मैनेजर में जाते हैं। जैसे मैं फाइल मैनेजर में यहाँ पे आप देख सकते हैं सैनडिस्क का जो यूएसबी ड्राइव है ये शो कर दिया। तो ये ओपन हो जाने के बाद यहाँ पे डाउनलोड के अंदर जाएंगे और यहाँ पे ये जो apk फाइल है इसको सिंगल क्लिक करना है और आपको इसको भी इंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ पे भी आपको डन कर देना है। तो ये हो जाने के बाद ये जो आइकन है ये स्क्रीन के ऊपर आ जाता है। तो ये एप्लीकेशन अभी हमारा फोन में भी इंस्टॉल हो गया एंड टीवी में भी इंस्टॉल हो गया। तो मैं ये एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। तो ये एप्लीकेशन आपको एप्लीकेशन ड्रॉअर के अंदर नहीं मिलेगा, तो उसके लिए आपको साइड लोड लॉन्चर जो है वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो साइड लोड लॉन्चर जो है आपको प्ले स्टोर में भी टीवी का मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये एप्लीकेशन जो है आ गया है।
तो यहाँ पे आपको नो थैंक्स कर देना है। तो इसका पेज कुछ ऐसे ओपन होता है। तो यहाँ पे डोंट शो अगेन कर देना है। तो सेम स्क्रीन यहाँ पे भी आ गया है, जैसे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको आपका मोबाइल फोन में राइट साइड में जो कंट्रोलर है उसको सिलेक्ट करना है और सेम आपका टीवी में आपको डिस्प्ले गेम यहाँ पे सिलेक्ट करना है। मीन्स यहाँ पे जो डी पैड है उसका लेफ्ट साइड को अगर आप क्लिक करते हैं तो ये सिलेक्ट हो जाता है। उसके बाद आपको ओके कर देना है। तो आपको ध्यान रखना है टीवी में आपको डिस्प्ले सिलेक्ट करना है और आपका मोबाइल फोन में आपको gamepad सिलेक्ट करना है। तो ये स्टेप के बाद आप आपका टीवी का ब्लूटूथ को आपका मोबाइल फोन से कनेक्ट कर दीजिए। वो भी सिंपल है, जैसे कि अगर आप आपका फोन का ब्लूटूथ में जाते हैं तो वहां पे आप सर्च कीजिए तो आपका टीवी का नाम जो है शो कर देगा। जैसे यहाँ पे एस टी जी शो कर रहा है तो मैं यहाँ पे कनेक्ट कर देता हूँ, तो ये कनेक्ट हो गया। तो टीवी को कनेक्ट करना मोबाइल फोन से सिंपल है। तो यहाँ पे ये कनेक्ट हो गया। उसके बाद फिर से हम ये एप्लीकेशन के अंदर जाते हैं। तो यहाँ पे हम जाएंगे कनेक्ट टू gamepad डिस्प्ले। तो वहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपका टीवी का नाम जो है यहाँ पे शो करेगा। जैसे यहाँ पे एस टी जी, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया। तो फोन का काम इतना है। उसके बाद आपको आपका टीवी में सेटिंग करना है। तो पहला स्टेप जो है turn on Bluetooth and pair the gamepad phone. तो यहाँ पे ये स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया। अभी हम सेकंड स्टेप में जाते हैं, ऐड इनपुट मेथड। तो यहाँ पे अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको सिर्फ इंग्लिश यूएसजी बोर्ड दिखाएगा। तो आपको bluetooth gamepad कीबोर्ड जो है इसको सिलेक्ट करना है। अगर आपका यहाँ पे नहीं आता है तो उसके लिए आपको आपका सेटिंग में जाना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ, सेटिंग में आपको जाना है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे डिवाइस प्रीफरेंस पे जाना है। तो यहाँ पे कीबोर्ड के अंदर जाना है। तो कीबोर्ड के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे मैनेज कीबोर्ड आपको शो करेगा। तो यहाँ पे आपको इसको एनाबल कर देना है। जैसे मैं पहले एनाबल कर चुका हूँ इसीलिए ये डायरेक्ट मुझे एप्लीकेशन के अंदर शो कर दिया। अगर आपका शो नहीं कर रहा है तो आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे इसको एनाबल कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे एनाबल कर देते हैं तो आपको एप्लीकेशन के अंदर वो शो करेगा। जैसे मैं बताया था हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो चुका है और सेकंड स्टेप में जाना है और यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है bluetooth gamepad. तो थर्ड जो है सेट डिफॉल्ट इनपुट मेथड जो है ये भी ब्लूटूथ आपको सेट कर देना है। मीन्स आपका डिवाइस अभी दोनों रेडी है। मीन्स यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल फोन में भी प्ले आ रहा है एंड टीवी में भी रेडी आ रहा है। मीन्स ये दोनों कनेक्टेड है और आप इसमें अभी गेम खेल सकते हैं। तो उसके बाद आपको यहाँ पे प्ले कर देना है। जैसे ही प्ले करेंगे कुछ आपको आपका फोन में ऐसे gamepad टाइप का शो करेगा। तो उसके बाद आप आपका टीवी को होम पेज में ले आइए। उसके बाद कोई भी गेम वगैरह आप खेल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे ये रेड बॉल फोर आपको खेल के दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे ये उसका डी पैड है और यहाँ पे X Y A B button है, या आप यहाँ पे ए बटन भी प्रेस कर सकते हैं जैसे gamepad में करते हैं। तो जैसे आप देख सकते हैं मैं डी पैड से यहाँ पे गेम को आगे ले रहा हूँ तो ये आगे जा रहा है। अगर मुझे स्टॉप करना है तो स्टॉप कर सकता हूँ और ऊपर बाउंस करना है तो ऊपर बाउंस भी कर सकता हूँ।
तो इस एरिया में आप ये गेम को खेल सकते हैं। जैसे ये पहला स्टेप जो है कंप्लीट हो गया, तो आप इस एरिया में ये गेम को खेल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे ये कनेक्ट होने के बाद आप प्ले स्टोर में जितना भी गेम है उसमें ट्राई कर सकते हैं। जैसे मैं एक गेम आपको खेल के दिखा दिया, अगर आप हाई एंड गेम वगैरह भी ट्राई करेंगे तो कोई कोई जगह में आपको परेशानी आ सकता है, जैसे कि एक एक जगह में आप ये gamepad के थ्रू में कुछ कर नहीं सकते। तो इसीलिए जितना मैक्सिमम लाइट गेम रहता है वो वगैरह आराम से आप खेल सकते हैं, आप दूसरा गेम भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस में अगर आपको कोई भी जगह में कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, मैं जल्दी ही उसका आंसर आपको दे दूंगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide। आपका दिन शुभ हो।